हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग eleventh NCERT NCERT eleventh NCERT chapter number fourth, chapter number कौन सा, फोर्थ नंबर animal kingdom का, ये फाइलम नंबर सेकंड इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, संघ सिलेंट्रेटा, और इसका सेकंड नेम नाइडेरिया है। तो इसका दोनों नाम आपको एकदम पता होना चाहिए। कभी-कभी सिलेंट्रेटा का देता है, पूछता है, और कभी-कभी नाइडेरिया पूछ लेता है, तो कंफ्यूजन नहीं होता। सिलेंट्रेटा और नाइडेरिया आपको दोनों पता होना चाहिए। चलिए इसके कैरेक्टर देखते हैं और animal kingdom से पूरा एकदम कंप्लीट करा देंगे और आप लोग को कोई क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला है। तो अभी हिंदी में ये आप लोग देखेंगे, पहले फर्स्ट में हिंदी में दिखा दे रहे हैं और इसके बाद इसी वीडियो में इंग्लिश में भी करा देंगे। तो आप लोग जितने भी स्टूडेंट हिंदी में वीडियो देखते हैं वो प्लीज़ इंग्लिश में ज़रूर देखना। आप लोग अगर एक बार में समझ ना आए तो दो से तीन बार देखिए, हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए पहले हिंदी में ही क्लियर कर लेते हैं। इसके कैरेक्टर्स है सिलेंट्रेटा नाइडेरिया के। ये देखिए, ये जलीय अधिकांशतः समुद्री स्थावर अथवा मुक्त तैरने वाले सम, सममित प्राणी हैं। तो पहले ये एक क्वेश्चन हो गया कि ये समुद्र में अथ पाए जाते हैं। निडेरिया नाम इनकी दंश कोशिका, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि निडेरिया में क्या दंश कोशिका पाई जाती है, किसमें, नीडोब्लास्ट सेल किसमें पाए जाते हैं, तो ये संघ सिलेंट्रेटा निडेरिया में पाई जाती है। ये सब क्वेश्चन बने हुए हैं। यह कोशिकाएं स्पर्शकों तथा शरीर में अन्य स्थानों पर पाई जाती हैं। दंश कोरक नाइडोब्लास्ट, ये यही क्वेश्चन पूछा जाता है, नीडोब्लास्ट सेल किसमें पाई जाती है, किस फाइलम में, तो सिलेंट्रेटा में। इस तरह की रक्षा तथा शिकार, ये नीडोब्लास्ट सेल क्या करती हैं, इस तरह की रक्षा तथा शिकार के लिए ये होती हैं। तो ये देखिए पकड़ने में सहायक होती हैं। प्रे और प्रीडेटर का खेल इसमें चलता है, प्रे और प्रीडेटर। ये देखिए पहले हम आपको आज एक बता दे रहे हैं, ट्रिक भी बता दे रहे हैं। प्रे और predator, P R E predator, D A T O R predator, और प्रे पी आर ई वाई। अब ये बड़ा अक्षर आपको दिख रहा होगा, ये खाता है प्रे को। प्रीडेटर क्या होता है, खाता है किसको, प्रे को। तो आप समझ गए होंगे प्रीडेटर क्या होता है, खाता है प्रे को। अब आप भूलेंगे नहीं। तो ये देखिए निडेरिया में ऊतक स्तर संगठन होता है और ये द्विकोशिकीय होते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिलेंट्रेटा द्विकोशिकीय होते हैं कि एक कोशिकीय, तो द्विकोशिकीय। इन प्राणियों में केंद्रीय जठर संवहनी गैस्ट्रोवैस्कुलर, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि गैस्ट्रोवैस्कुलर किसमें पाया जाता है, तो सिलेंट्रेटा में गुहा पाई जाती है। जो अधोमुख हाइपोस्टोम, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाइपोस्टोम किस में पाया जाता है, अधोमुख पाया जाता है, तो ये हाइपोस्टोम पाया जाता है सिलेंट्रेटा निडेरिया। एक ही फाइलम दोनों का नाम है, सिलेंट्रेटा या बोलिए या फिर निडेरिया बोलिए, दोनों एक ही बात है। पर स्थित मुख द्वारा खुलती है। इनमें अंतःकोशिकीय एवं अंतराकोशिकीय दोनों प्रकार का है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें जो डाइजेशन होता है क्या होता है, इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रासेलुलर दोनों होता है। तो अंतःकोशिकीय और अंतराकोशिकीय दोनों होता है। इनके कुछ सदस्यों जैसे प्राउल कोरक, कोरल पाई जाती है, कोरल पाई जाती है और कोरल में कैल्शियम कार्बोनेट से बना कंकाल पाया जाता है। जो स्केलेटन पाया जाता है corals में वो किसका बना होता है? एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि corals किसकी बनी होती है, तो कैल्शियम कार्बोनेट की। इनका शरीर दो आकारों, ये भी क्वेश्चन पूछता है कि किसमें पॉलिप और मेड्यूसा स्टेज पाई जाती है। मान लीजिए जैसे हम लोग हैं तो हम लोग में पहले क्या, पहले हम लोग छोटे से बच्चे रहेंगे चाइल्ड, फिर उसके बाद एडल्ट होंगे, A D U L T adult होंगे, फिर ओल्ड स्टेज में जाएंगे। बट इसमें निडेरिया और सिलेंट्रेटा में क्या था, इसमें दो स्टेज पाई जाती है। फर्स्ट स्टेज पॉलिप होती है, सेकेंड मेड्यूसा। तो क्वेश्चन पूछता है कि पॉलिप और मेड्यूसा स्टेज किस फाइलम में पाई जाती है, तो निडेरिया या फिर ऑप्शन में सिलेंट्रेटा रहेगा। आगे चलिए, पॉलिप अस्थावर तथा बेलनाकार होते हैं जैसे हाइड्रा। हाइड्रा मेड्यूसा छतरी के आकार का तथा मुक्त प्लावी होता है जैसे आरी आरेलिया या jellyfish. तो ये देखिए मेड्यूसा, मेड्यूसा छतरी जैसी, आरेलिया jellyfish होती है और ये पाल, पॉलिप अस्थावर तथा बेलनाकार कौन होता है, हाइड्रा होता है। तो ये सब क्वेश्चन ऐसे बनते हैं। नेक्स्ट वह Cnidaria जिनमें दोनों पॉलिप तथा मेड्यूसा दोनों रूप में पाए जाते हैं, उनमें पीढ़ी एकांतरण मेटाजेनेसिस, ये भी क्वेश्चन बार बार पूछता है। मेटाजेनेसिस किस फाइलम में पाया जाता है, तो ऑप्शन में यहाँ Cnidaria Coelenterata दिया रहेगा। तो मेटाजेनेसिस देख लीजिए पाया जाता है। मेटाजेनेसिस मीन्स एक फार्म से दूसरे फार्म में चेंज होने को ही मेटाजेनेसिस कहते हैं। हाँ, जैसे ओबे देखिए, जैसे ओबेलिया में पॉलिप अलैंगिक जनन के द्वारा मेड्यूसा उत्पन्न करता है तथा मेड्यूसा लैंगिक जनन के द्वारा पॉलिप उत्पन्न करता है। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है घुमा फिरा के कि मेड्यूसा जब प्रोड्यूस करता है किसको, पॉलिप को, तो कौन सा क्रिया के, किस क्रिया के द्वारा, तो लैंगिक जनन के द्वारा। तो आप इसके एग्जाम्पल एकदम आप हंड्रेड परसेंट रट लीजिएगा। फाइसेलिया को क्या कहते हैं, पुर्तगाली युद्ध मानव कहते हैं, और एडेम्सिया को क्या कहते हैं, समुद्र एनीमोन कहते हैं, और पिनेटुला को क्या कहते हैं, समुद्र पिच्छ कहते हैं, और गार्गोनिया को क्या कहते हैं, समुद्र व्यंजन कहते हैं, और तच्छ तथा मेंड्रीना को, मेंड्रीना को क्या कहते हैं, ब्रेन कोरल कहते हैं। तो ये सब एग्जाम्पल पूछे गए हैं। ये देखिए नीडोब्लास्ट इसमें पाई जाती है, ये नीडोब्लास्ट का आरेखीय, इसी से वो क्या एक केमिकल सिक्रेट करती है और अपने प्रे को क्या करती है, मान लीजिए प्रे बना है और यहाँ एक केमिकल सिक्रेट करेगी इसके ऊपर और ये मर जाएगा, बेहोश हो जाएगा, फिर इसी के थ्रू ये अपने अंदर भोजन ले लेती है। एक्स्ट्रा सेलुलर इंट्रासेलुलर डाइजेशन दोनों होता है। तो चलिए अब ये सिलेंट्रेटा और जो निडेरिया है इसको इंग्लिश में भी देख लेते हैं। इंग्लिश में गजब का एक्सप्लेन करेंगे, हंड्रेड परसेंट एकदम क्लियर हो जाएगा। तो आप हिंदी में अगर देखते हैं तो इंग्लिश में ज़रूर देखिएगा, और हिंदी हिंदी के हैं तो आप ज़रूर देखिए ना, इंग्लिश में दो तीन बार देखिए, एकदम क्लियर हो जाएगा। और जितनी वीडियो पुरानी पड़ी हुई है सभी आप रिवाइज करना शुरू कर दीजिए। जैसे ही एग्जाम दो चार महीने में होगा आपका hundred percent two thousand twenty one में सिलेक्शन होना चाहिए। ये नहीं कि मेरे चैनल से पढ़े और फिर ये हम बाद में पूछते हैं कि आ, कैसे क्यों नहीं हुआ, तो बाद में एक्सक्यूज मत देना प्लीज़, पढ़ाई ज़रूर करें आप लोग। चलिए इंग्लिश में भी देखते हैं। तो चलिए Phylum Coelenterata Cnidaria को हम लोग इंग्लिश में भी डिस्कस कर लेते हैं। बट स्टूडेंट आप लोग से प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर करें, चाहे अपने व्हाट्सअप ग्रुप में फिर या फिर फेसबुक पे कहीं भी आप शेयर ज़रूर करें, क्योंकि जितने स्टूडेंट इस पे बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर नंबर बढ़ेंगे, उतना ही मज़ा आएगा और उतना भी कराने में एक्टिवपन होता है। क्योंकि अभी मेरा भी कोई भी वीडियो, अभी ये वीडियो अपलोड होगा, आप देख लेना एक दिन के बाद, चौबीस घंटे बाद देखना, इस पर हाँ डेढ़ सौ डेढ़ सौ वॉच टाइम सिर्फ मिलता है। तो डेढ़ सौ वॉच टाइम एक वीडियो, और सब्सक्राइबर कितने हैं, समथिंग में सात हज़ार सब्सक्राइबर हैं, और व्यूज़ कितने आ रहे हैं, डेढ़ सौ, तो फिर अच्छा नहीं लगता। तो आप लोग वीडियो को शेयर जरूर करें, मैक्सिमम जब व्यूज आएंगे तो फिर मज़ा आएगा वीडियो कराने में। तो आप लोग को एकदम पूरा हंड्रेड परसेंट हेल्प करूंगा। Nursing Paramedical Pharmacy में आपका हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपका सिलेक्शन करा दूंगा, बट आपको मेहनत ज़रूर करनी पड़ेंगे, पढ़ाई अच्छे से कर, करनी है। छः से आठ घंटा अभी आप लोग डेली छः से आठ घंटे पढ़िए, जैसे एग्ज़ाम पास में आएगा आप लोग तुरंत दस से बारह घंटे कर देंगे। तो अभी आप पढ़ाई करते रहिए। चलिए इंग्लिश में हम लोग करते हैं। आप लोग प्लीज़ अगर पहली बार आप वॉच कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए Phylum Coelenterata को ही Cnidaria कहते हैं, ये आपको एकदम कंफर्म है। नेक्स्ट, दे आर एक्वेटिक, ये एक्वेटिक होते हैं, मोस्टली मैराइन। ये क्वेश्चन पूछता है कि मोस्टली मैराइन कौन होते हैं, तो सीलेंट्रेटा। सिसाइल होते हैं, फ्री स्विमिंग भी होते हैं और सिमेट्रिकल एनिमल होते हैं। They name cnidarians derived from the derived from the cnidoblast और नीडोसाइट। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि नीडोब्लास्ट और नीडोसाइट सेल किसमें होती हैं, तो सीलेंट्रेटा में। Who is contain the sting capsule और nematocyst present on the tentacles and body. Body पे इसके प्रेजेंट होती हैं टेंटिकल्स पे। नीडोब्लास्ट आर यूज्ड, ये देखिए नीडोब्लास्ट जो होती है वो यूज की जाती है कहाँ पे, फॉर एंकरिंग सपोर्ट के लिए यूज की जाती है, डिफेंस के लिए, प्रोटेक्शन के लिए, and for the capture of prey. अब ये प्रे को पकड़ने के लिए की जाती है। प्रे और प्रेडेटर तो बता ही दिए हैं। प्रेडेटर होता है P R E D A T O R. Predator क्या होता है, प्रेडेटर देख लीजिए बड़ा लिखा है और प्रे छोटा लिखा है, तो प्रेडेटर प्रे को खाता है, तो ये प्रे हो जाएगा। जैसे बाघ जो है, शेर जो है, शेर क्या है, प्रेडेटर है, और प्रे शेर के लिए कौन होगा, जो जिसको शेर खाएगा वो शेर का प्रे होगा और प्रेडेटर शेर हो जाएगा। तो ये खेल ऐसे होता है। तो कैप्चर प्रे, ये जो नीडोब्लास्ट होती है ये क्या वर्क करती है, एंकर है, जिसको प्रोटेक्शन डिफेंस के लिए सब यूज की जाती है और प्रे को मारने के लिए भी यूज किया जाता है। निडेरियंस, ये देखिए निडेरियंस Exhibit tissue level organisation are diploblastic. ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि डिप्लोब्लास्टिक कौन होते हैं, तो डिप्लोब्लास्टिक का मतलब होता है, डिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या होता है, जो इसके जर्मिन, जर्मिनल लेयर होती हैं। डिप्लोब्लास्टिक जैसे मान लीजिए क्या होती है, जैसे हम लोग बना लेते हैं, एक क्या बना लेते हैं, जर्मिनल लेयर बना लेते हैं, एक बना लिए, दो बना लिए और तीन बना लिए, तो ये होता है एक क्या होती है, एक इक्टोडर्म हो गया, E C T O ecto, D E R M ectoderm, endoderm और मीजोडर्म, ये मीजोडर्म है। तो मीजोडर्म इसमें तीन होती है, अगर इक्टोडर्म और इंडोडर्म पाया जाता है तो उसी को डिप्लोब्लास्टिक कहते हैं। तो ये बात क्या कर रहा है, बात कर रहा है डिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक में इक्टोडर्म लेयर पाई जाती है और इंडोडर्म, बाहरी वाली और अंदर वाली, उसी को डिप्लोब्लास्टिक। तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि डिप्लोब्लास्टिक कौन होते हैं, तो सिलेंट्रेटा निडेरिया वाले। They have central gastrovascular cavity. ये भी क्वेश्चन पूछा गया कि गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी किसमें पाई जाती है, तो सिलेंट्रेटा निडेरिया में। विथ सिंगल ओपनिंग, इसमें एक ही ओपनिंग पाई जाती है, उसी से खाएगा उसी से निकालेगा, उसको क्या कहते हैं, हाइपोस्टोम कहते हैं। डाइजेशन इसमें कौन सा होता है, डाइजेशन जो होता है इसमें एक्स्ट्रा सेलुलर भी होता है और इंट्रा सेलुलर। तो ये भी क्वेश्चन पूछा भी गया है कि सिलेंट्रेटा और निडेरिया में जो डाइजेशन होता है वो कौन सा होता है, तो इसमें से आप देखेंगे एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रा सेलुलर वो पाया जाएगा, सेल के अंदर भी पाया जाएगा। ये मान लीजिए सेल है तो सेल के अंदर भी इंट्रा सेलुलर पाया जाएगा और एक्स्ट्रा सेलुलर इसके बाहर भी digestion. Next some of the cnidarians, कुछ निडेरियंस ऐसे होते हैं जिसमें corals पाई जाती है, एक corals पाई जाती है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि corals जो निडेरियंस में पाई जाती है इसका स्केल्टन जो बना होता है वो किसका बना होता है, तो आप लिख सकते हैं C A C O three, calcium carbonate की ये बनी होती है। किस कौन सी, corals. तो next cnidarians exhibit two body two basic body form called polyp and medusa. ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि पॉली टू बेसिक बॉडी इसमें पाई जाती है, पॉलिप एंड मेड्यूसा। जैसे हम लोग में पहले चाइल्ड रहेंगे, फिर एडल्ट होंगे, फिर ओल्ड होंगे, ऐसे इसमें दो प्रकार की बॉडी पाई जाती है, पॉलिप पाई जाती है और मेड्यूसा। तो क्वेश्चन पूछता है कि पॉलिप और मेड्यूसा किस फाइलम में पाई जाती है, तो आप लोग को पता है सिलेंट्रेटा और निडेरिया में। The form is sessile and cylindrical form like hydra. जो पॉलिप होती है वो उसकी बॉडी जो होती है सेसाइल होती है, चपटी होती है और सिलिंड्रिकल होती है, और लाइक जैसे हाइड्रा की तरह होती है पॉलिप। तो क्वेश्चन पूछा जाता है पॉलिप कैसी होती है, सेसाइल एंड सिलिंड्रिकल। हाइड्रा और एडेम्सिया की जैसी बॉडी होती है शरीर, वैसे ही पॉलिप की होती है। नेक्स्ट कह रहा है कि होयर है जहाँ पे the Latter umbrella shaped and free swimming like Aurelia. अब मेड्यूसा का शेप जो होता है वो अम्ब्रेला शेप होता है। अभी हम आपको ये भी फिगर भी दिखा दे रहे हैं, umbrella shaped and free swimming like जैसे आरेलिया और jellyfish इसकी तरह होती है। नेक्स्ट those निडेरियंस, ये दोनों निडेरियंस जो होते हैं कौन, पॉलिप और medusa, which exist in both form exhibit alternation of generation. काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है कि मेटाजेनेसिस आपको कहाँ पे देखने को मिलती है, किस फाइलम में, तो आपको पता हो गया होगा कि मेटाजेनेसिस आपको सिलेंट्रेटा Cnidaria में देखने को मिलती है। जैसे देखिए ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया था, पॉलीप प्रोड्यूस मेड्यूसा, जैसे ही आप लोग ऐसे लिख सकते हैं पीएम जैसे प्रधानमंत्री, अगर पीएम प्रोड्यूस करता है मेड्यूसा को तो कैसे प्रोड्यूस करता है, किस मेथड के थ्रू, आसेक्सुअली के मेथड के थ्रू। तो आप यहीं लिख सकते हैं asexually, A S E X U A double U A double one Y, actually asexually method के थ्रू ये पॉलिप प्रोड्यूस करता है मेड्यूसा को। और एंड इसके आगे देख लीजिए, medusa form the polyp sexually, अगर यम प्रोड्यूस करेगा पॉलिप को तो ऐसे आप बीच में लिख सकते हैं सेक्सुअली, सेक्सुअली ये प्रोड्यूस करता है, मेड्यूसा फॉर्म करता है पॉलिप को sexually, S X U A double L Y sexually. तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसी को मेटाजेनेसिस कहते हैं। कभी कभी ये देते क्वेश्चन में देता है, कभी डायरेक्ट यही पूछता है कि मेटाजेनेसिस किस में पाई जाती है, और ऑप्शन में एग्जाम्पल में रहता है ओबेलिया, तो आप डायरेक्ट मेटाजेनेसिस जैसे पूछेगा मेटाजेनेसिस किसमें पाई जाएगी तो ओबेलिया ऑप्शन में दिया रहता है, तो आप ओबेलिया लगा सकते हैं। और इसके एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, आप एकदम अच्छे से याद कर लीजिए। हम कैसे याद किए थे, पी स्क्वायर ऐसे याद किए थे, पी स्क्वायर मैगी याद किए थे, एम ए जी आई नहीं लगाए थे, बस पी स्क्वायर मैग लिखे थे। तो पी स्क्वायर से क्या हो जाएगा, एक पी से होगा फाइसेलिया होगा, दूसरा पी से पिनेटुला हो जाएगा, और एम से क्या होगा मैंड्रीना हो जाएगा, और ए से क्या हो जाएगा एडम्सिया, और जी से गार्गोनिया हो जाएगा। तो इसका सेकेंड नाम भी आपको रटा होना चाहिए। जैसे फाइसेलिया का दूसरा नाम क्या है, पोर्टुगीज मैन ऑफ वार दूसरा नाम है, एडेम्सिया का sea एनिमोन, पिनेटुला का sea पेन, गार्गोनिया का सी फैन, मैंड्रीना का ब्रेन कोरल। तो ऐसे आपको एकदम रटा होना चाहिए। चलिए अब पॉलिप और मेड्यूसा का ये आप लोग फिगर भी देख सकते हैं। जैसे देखिए ये फिगर आप लोग देख लीजिए अच्छे से। ये example of Coelenterata indicating outline of their body form. जैसे आरेलिया फर्स्ट ये कह रहा है क्या है, ये फर्स्ट जो है ये आरेलिया मेड्यूसा फॉर्म है, और मेड्यूसा फॉर्म छतरी की तरह है। ये देखिए छतरी की तरह बताया गया उसमें। और एडम्सिया देख लीजिए, पॉलिप सिसाइल और सिलेंड्रिकल की तरह है, तो ये फिगर भी दिया गया है। तो नेक्स्ट हम लोग फाइलम कौन सा करेंगे, टीनोफोरा करेंगे। टीनोफोरा से भी क्वेश्चन आता है, वहाँ से एक ही क्वेश्चन बार बार बनता है, जो कि हम लोग उसमें ज़्यादा समय नहीं लगाएंगे। सबसे छोटा फाइलम यही है इस पूरे, और सबसे निडेरिया तो अच्छा है, ये जो टीनोफोरा जो है नेक्स्ट फाइलम सबसे छोटा है, तो हम लोग अच्छे से कर लेंगे। तो चलिए हम लोग अच्छे से इस को लास्ट तक आप लोग देखिए और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग ज़रूर पूछिए और अच्छे से पढ़ाई करिए। सिलेक्शन 2020 में 100% आपका सिलेक्शन होगा, या वो के जे एम यू हो या वो बी एच यू हो, जहाँ पे भी बी एस सी Nursing का Nursing Paramedical Pharmacy कहीं पे भी आप एंट्रेंस देने जा रहे हैं 2020 में, तो आप लोग पढ़ाई ज़रूर करिए। या बी एच यू हो या के जे एम यू या जे एस बी एम या सी पी नेट सैफई इटावा, कहीं पे हो, या फिर झांसी हो, चाहे जहाँ पे हो। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और बेस्ट वीडियो के साथ आएंगे आप ही लोग के लिए। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को शेयर ज़रूर करें। Thank you.